हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says match the following with respect to meiosis. तो बच्चों हमें यहाँ पे meiosis के सब कुछ सब स्टेजेस दे रखे हैं। meiosis में भी पर्टिकुलरली हमें प्रोफेज के प्रोफेज वन के सब स्टेजेस दे रखे हैं और हमें बताना है कि कॉलम टू में इवेंट्स दिए हैं वो किस सब स्टेज से मैच कर रहे हैं। तो बच्चों अगर प्रोफेज की बात करें तो प्रोफेज हमारा डिवाइडेड है कितने सब स्टेजेस में, फाइव सब स्टेजेस में, which is your leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. तो ये अब हम यहाँ पर देख लेते हैं हमें कौन से स्टेज में क्या-क्या दिया हुआ है। अगर हम बात करते हैं बच्चों Zygotene की, तो Zygotene में हमें यहाँ पर दिया गया है terminalization of chiasmata, appearance of chiasmata, crossing over और Synapsis। तो बच्चों Synapsis जो है वो करेक्ट मैच होगा ए के लिए कि Zygotene स्टेज में आपको सिनैप, Synapsis होते हुए दिखेगी, या आप कह लीजिए कि सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का बनना आपको Zygotene स्टेज में दिखेगा। तो ए के साथ जो है वो फोर जाएगा, यहाँ पर ए लिख देती हूँ। अब ए से फोर कहाँ पर मैच हो रहा है, वो सिर्फ डी में मैच हो रहा है, बाकी सारे एलिमिनेट हो गए, बट फिर भी हम एक बार सारे देख लेते हैं। तो Pachytene में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, Pachytene के लिए हमारे पास बचा terminalization of chiasmata, appearance of chiasmata और Crossing over। तो बच्चों बी के साथ जाएगा हमारा थर्ड, यानी कि Crossing over। तो जब Pachytene स्टेज आती है तब उस स्टेज में हमें टेट्राड्स जो हैं वो क्लियरली विजिबल होते हैं, क्लियरली विजिबल होते हैं। इस स्टेज में नॉन सिस्टर होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो Crossing over करते हैं, नॉन सिस्टर होमोलोगस क्रोमोसोम तरीके से Crossing over करते हैं। यहाँ पर आपको Crossing over देखने को मिलेगा इस तरीके से। हमारा बी के साथ जाएगा थर्ड, ये भी यहाँ पर मैच हो रहा है। अब हम देख लेते हैं Diplotene में। Diplotene में, Diplotene में हमारे पास क्या बचा है, Terminalization of chaismata और Appearance of chiasmata। तो बच्चों Diplotene जो है हमारी फोर्थ स्टेज है, तो इसका मतलब यहाँ पे टर्मिनलाइजेशन नहीं होगा, यहाँ पर Appearance of chiasmata होगा, यहाँ पर हमें कायज्मेटा विजिबल होगा फर्स्ट टाइम। तो यहाँ पर टी से हमारा जो है वो सेकंड मैच कर जाएगा, यहाँ पर भी सही दिया हुआ। अब Diakinesis के लिए हमारे पास बचा terminalization of chiasmata which is right. Diakinesis में हम Terminalization of chiasmata देखते हैं कि Appearance of chiasmata हमने Diplotene में देखा था, तो डी के साथ वन जाएगा। तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो गया बच्चों वो हो गया ऑप्शन डी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन आया होगा बच्चों। Thank you, all the best.